ऐसे शब्द जो किसी शब्द के अंत में जुड़ते हैं या लगते हैं, जिनके कारण से शब्द का अर्थ बदल जाता है तो उन सभी शब्दों को प्रत्यय कहा जाता है। दोस्तों, प्रत्यय लगने के कारण से एक नया शब्द बनता है, जिसका अर्थ पहले वाले शब्द से अलग होता है। और आज हम इस वीडियो में पूजनीय शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय शब्द के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया अपने शुभ हाथों से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटे वाले बेल आइकन को दबा देना। दोस्तों, पूजनीय शब्द के अंदर ये प्रत्यय लगा होता है और पूजन इसके अंदर मूल शब्द होता है, यानी पूजन में जब ये प्रत्यय लगाया जाता है तो पूजनीय बनता है। इसके अलावा दोस्तों, परीक्षा में पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रत्यय शब्दों के बारे में भी बात कर लेते हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से काफी अधिक महत्वपूर्ण है। तो ऐसे प्रत्यय शब्द हैं नंबर वन शक्ति, यानी शक इसके अंदर मूल शब्द होता है और ती प्रत्यय होता है। जब शक में ती प्रत्यय लगाया जाता है तो शक्ति बनता है। नंबर टू है घबराहट। दोस्तों, घबराहट शब्द के अंदर आहट प्रत्यय होता है और घबरा इसका मूल शब्द होता है। जब घबरा में आहट प्रत्यय लगाया जाता है तो घबराहट बनता है। नंबर थ्री है ज्यादातर। दोस्तों, ज्यादातर शब्द के अंदर तर प्रत्यय लगा होता है और ज्यादा इसका मूल शब्द होता है, यानी जब ज्यादा में तर प्रत्यय लगाया जाता है तो ज्यादातर बनता है। नंबर फोर है मिलनसार। दोस्तों, मिलनसार जो शब्द होता है उसके अंदर सार प्रत्यय लगा होता है और मिल इसका मूल शब्द होता है, यानी जब मिल में सार प्रत्यय लगाया जाता है तो मिलनसार बनता है। नंबर फाइव है वास्तविक। दोस्तों, वास्तविक शब्द के अंदर वास्तव मूल शब्द होता है और एक प्रत्यय लगा होता है, यानी जब वास्तव में एक प्रत्यय लगाया जाता है तो वास्तविक बनता है। तो इस तरह से दोस्तों, हमने परीक्षा की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण प्रत्यय शब्द माने जाते हैं उनके बारे में भी बात कर ली। दोस्तों, अगर वीडियो आपको जरा सा भी पसंद आया हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाले बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि समय-समय पर हम ऐसे ही हिंदी व्याकरण से जुड़े वीडियो लाते रहते हैं।